इस दोस्तों तो अपने देखी लिया हुआ बाई काफी बढ़ी आतरगे से आप समझ गया होंगे कि यह जो मशीन है आज मैं इसके बारे में बात करने वाला हुए कि इस काम आने वाली है ठीक है तो यह जो मशीन है आप इससे अपने बड़े पार्टी वगएरा में बैलून वगएरा में जब भी आप हवा बरते हो इस मशीन से काफी बढ़िया तरीके से भा भर सकते हो और काफी फास्ट तरी बॉलेट प्लास्टिक से बनी हुई है तो काफी बड़िया बिल्ड क्वाल्टी काऊंगा और काफी एजी टू कहरी है यह अन्बॉक्सिंग की चोचलेवाजी मैं नहीं करूँगा क्योंकि यह सिंपल से इस बॉक्स में रखे आई थी इसमें बॉक्स में इस मशीन के सोच रहे होगे कि यह जो मशीन साइट बैटरी से ऑपरेट होती है बिल्कुल नहीं यह जो है आपके जो घर में लाइट आती है 220 वोल्ट सिंगल फेस AC से ही ऑपरेट होती है यहां पर एक कंपार्टमेंट दिया हुआ है यहां पर काफी बड़िया तरीके से और्गनाइज अब बस बैलोन किने नहीं ज्यादा बकवास क्यों करने तो यह अभी में पास रखा है बोर मैं इसको अभी बोर से connect कर दिता हूं यह में अपने बोर से connect कर दिया अब यहां पर आप देखांगे तो यहां पर आपको एक बटन देखने को मिलेगा यहां से आन उफ करनने के लिए बोड से मैंने ओन कर दी है अब मेरे को सिंपली यहां से ओन करूँगा तो यहां पर आप दो नोजे लिए जो देख रहे हैं इस मैंसे जो हवाय वो बाहर निकलती है तो यह कुछ इस तरीके की भाई आवाज करती है जब यह ओन होती है अब आप सोच रहोगे कितना आवाज करती है अगर आपको अभी अंदाज नहीं लगा तो मैं आपको बता रहता हूं आपके घर में मिक्सर ग्राइंडर तो हो गाई वाई तो जब भी आप कुछ भी उसमे मिक्सर ग्राइंडर में पीष्टे ओने जितनी वह वाज करता है सेम यह वाज निकलता तो एक तरीके से इसे भी मिक्सर ग्राइंडर समझ लोग वैसे हवा अगुबार में भरी आती है तो कुछ इस तरीके से आप इसको अन उफ कर सकते हो और सबसे पहले भाई हम एक बैलून वगरा आप फुला सकते हैं यहां पर दो नोजल देखने को मिलती है आपको एक आपको यह पिंक कलर की देखने को मिलेगी जो मसीन के कलर की है और यह आपको मिलेगी ब्लू कलर की ठीक है अब इन दोनो नोजल से आप एक साथ भी इन बैलून में हवा भर सकते हो मै मैं यह पहले एक इस नोजल में लगा देता हूं और दूसरा यह न लगा देता हूं ठीक है अब यह मैंने दौनों लगा दिये हैं और यह मैंने ऐसे पकड़ ली है दौनों में अब आप सोच रहोगे वाई कि बटन कौन प्रेस करेगा है एक और एक्स्ट्रा बंदा लगेग बटन दवाएगा फिर बंद करेगा यह जो ब्लू वाली नोजल आप देख रहे हैं यह सेंसर के साथ आती है मतलों सेंसर क्या हलका सा इसे नीचे की तरफ प्रेस करेंगे हलका सा तो यह जो है ओन हो जाती है मसीन मैं एक बार दिखा भी देता हूं आपको तो कुछ इस तरीके से भाई आप दोनों हाथ से अपने बढ़िया तरीके से जो अगबारों में हवा भर सकते हो जैसे प्रेस करेंगे, अन हो जाएगी, जैसे रिलीज करोगे, यह उफ हो जाती है, तो इस तरीके से इस मसीन को आप सिंगल भी ऑपरेट कर सकते हो, यह वाली जो नोजल देख रहे हैं, यह फिक्स नोजल है, इसे दबाने से यह उन नहीं होई, बट यह वाली नोजल जो इसका जो पीछे आप शेद देखेंगे, तो यह चोड़ा है, तो चोड़े शेद के लिए तो यह उसमें लगा सकते हो, बट जो छोटे बैलू आपते हैं, तो छोटे बैलू है तो उनके लिए यह जो नोजल है वो आती, तो किसी भी नोजल पर आप इस जो यह नोजल सकते हो, तो यह ऐसे फूट भी सकते हैं, अगर ज्यादा हवा भर दोगे तो यह ऐसे कुछ भाई हम हवा वगरा इनमें भर सकते हैं, बट वाई मसीन तो मेरे को काफी कमाल की लगी है, काफी बढ़ी है तरी किसे आप बैलून वगरा, इससे फुला सकते हो, बट इसमें एक बैलून होता, जो पाइप वाला बैलून आता ना, पतला वाला लंबा होता जो, वो इससे नहीं फुला सकते हो, उसमें थोड़ा सा प्रैसर होता हो ज्यादा लगता है, तो अब बात कर लेते हैं कि यह मसीन आपको खरीदनी चाहिए नहीं करीदने चाहिए, तो देखे, मैं बता लेता हूँ आपको, अगर आपको कोई बजट वगरा कि आपकी चिंता नहीं है, तो 800 रुपे में आप इस मसीन को खरीच सकते हो, काफी मस्त मसीन है, अब आप सोचरों जैसे गुबबाड़े वगरा फूट रहें, तो वाई त कि हाँ थोड़ा बहुत गरम अब फैकने लग जाएगी थोड़ी दिरवाद, तो ऐसा हो सकता कि जो आपके बैलून है वो फूटने लग जा, तो इसके लिए थोड़ी दिर पांच मिनट बन कर दो, फिर आप इसको अपने गुबबारे वगरा फुला सकते हैं, बैसे देख लाना चाहते हो, तो फिर यह मसीन आपके लिए बैस्ट रहेगी कि एक तुम टाइम कम लगेगा इसमें, तो आपकी टाइम की सेविंग भी हो जाएगी और जो गुबबारे भाई, बिना मैनद के भाई, फूल भी जाएगी, तो अवरॉल भाई, मसीन काफी जबरदस्तर ल लाइक कर सकते हो, चैनल पर पहली बार हो, तो सब्सक्राइब भी कर सकते हो, मिलते हैं और ऐसी नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए रखे अपना खयाल, चैहेंगे